जबलपूर की बरगी नगर से लापता किसोरी हैदराबाद में मिली बरगी पुलिस ने आरोपी को दवोच लिया है किसोरी गरहुवती है वह धर्म बदल कर वहां मजदूरी कर रही थी कोट में पेस करने के बाद आगे की करवाही पुलिस करेगी पुलिस के मुताबिक बर्गी नगर छेतर निवासी किसोरी वर्स 2021 में लापता हो गई थी बर्गी नगर चौकी में परिजनों ने अपहरन का प्रकरण दरश कराया था तब से किसोरी का पता नहीं चल रहा था स्पी ने गुम सुद्की के प्रकरणों की समिच्छा करने के बाद इस केस को सुलजाने का टार्गेट बर्गी पुलिस को दिया था बर्गी पुलिस ने साइबर सिल और अस्थानी लोगों की मदद से पता लगाने का प्रयास किया तब पता चला कि किसौरी के गायव होने के बाद से ही छेत्र का एक युबग भी हैदराबाद में रह रहा है हैदराबाद पहुँची पुलिस टीम को किसौरी की तलास में काफी परेसानी हुई उसे भगा कर ले गए युबक के दवाब में किसोरी ने धर्म बदल कर नाम हुआ उपनाम बदल लिया था जबकि बरगी पुलिस किसोरी को असल नाम और उपनाम से तलास रही थी काफी मसकत के बाद पुलिस किसोरी तक पहुँच गए इसके बाद अपहरन करता का पता चला तो पुलिस ने उसे भी दबोच लिया किसोरी ने बताया कि आरोपी उसे घर से डरा धमका कर भागने पर मजबूर किया था हैदराबाद ले जाकर उसे किराये के माकान पर रखा वहाँ उसका सारी रिक सोसन करता रहा वह गरभवती है बाद में आरोपी के साथ मजदूरी करने लगी किसोरी को दस्तियाब कर पुलिस अपहरन करता को गिरफतार कर जवलपुरी के लिए रवाना हो चुकी है किसोरी के मिलने की खबर उसके घरवालों को दे दी गई है देर रात तक टीम की आने की उमीद है टी आई बरगी रितेस पांडे के मताविक किसोरी वा आरोपी को सुक्रवार को कोट में पेस किया जाएगा कोट के आदेस की अमसार आगे की कारवाही होगी